इह कहानी एक समय के एक संत्की है जिन्होंने अपने जीवन को समर्पित किया था लेकिन उनके सामने भी कई चुनोतियाओं आई उन्होंने समय और लक्षे के महत्व को समझ लिया था और यह किसी और से सिखने के लिए अपने शिश्यों को एक भाशन दिया प्रिया शिश्यों प्रित करता है और अपने लक्ष के प्रती पूरी तरह समर्पित होता है तो उसे सफलता अवश्य मिलती है। तुम सभी को यह समझना होगा कि तुम्हारे पास बहुत सारा समय है लेकिन इसका उप्योग सही तरीके से करना होगा। अपने लक्ष को पूरा करने के लिए तुम्हें समय का महत्व समझना होगा। और हर दिन को एक नया मौका मानकर समर्पित रहना होगा। समय और लक्ष दोनों को मिला कर ही हम सफलता पा सकते हैं। तुम्हें अपने सपनों के पीछे भागने के लिए समय का सही तरीके से उप्योग करना होगा। और मैं जानता हूँ कि तुम यह कर सकते हो। इस भाषन से उस संत ने अपने शिश्यों को समय और लक्ष के महत्व के बारे में सीख दिलाई और उन्होंने उन्हें प्रेरित किया कि वे अपने जीवन को सफलता की और बढ़ाने के लिए समय का सही तरीके से उप्योग करें बढ़ारे में इसे थान सकता हैं Usingूरीивать किया म Васy तरीके से उप्यों को समय की और उन्हें ऑन्हें को समय को समय को सही परे कि बारे में और लक्या forबार, को समय को समय को सकते हैं